और उसके बाद अगर हम बात करें, question number 12, question 12 में क्या कहता है जी, कहता है interest on capital and interest on drawing compensate which partner, interest on capital से फाइदा किसको होता है, interest on capital से फाइदा उसको होता है, जिसका capital ज्यादा है, और interest on drawing से फाइदा किसको होता है, जिसकी drawing ज्यादा होगी उसको तो नुक्सान होगी, capital जिसका ज्यादा है, उसको interest on capital से फाइदा होगा, और जिसकी drawing कम है, उसको interest on drawing से फाइदा होगा, तो answer क्या बनेगा B, अगर आप ज ड्राइंग करते हैं तो आप चाहेंगे कि जो दूसरा जादे ड्राइंग कर रहा है उसमें से भी आपको कुछ मिले सही जी तो आंसर बना